बाकि इसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों ठीक है तो यह चीज़ते हैं इसके म्यूजिक सिस्टम की जो मैं आपको एंड्रोइड और अपल कार प्ले में खासकर बताना चाहरा था जो लोग कहते थे कि मैं अपनी गाड़ी में वीडियो कैसे प्ले कर सकूंँ वेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग सवागत है आपका अपने चैनल डिकास इंफो पे मैं हूँ आपका host और दोस्ट Mr. DSBist दोस्टों तो आज दोस्टों मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लेका है हूँ जिसमें आप जानेंगे कि Volkswagen का music system, Volkswagen का AC panel और Volkswagen का digital cluster किस तरीके सा आप इसको use कर सकते हैं इसका एक review मैं आप लोगों के लिए लेका है हूँ तो आप जानेंगे कि सबसे पहले जानते हैं कि AC कि इसके AC को आप किस तरीके से use कर सकते हैं क्योंकि यह touch AC panel यहाँ पर Volkswagen ने दिया है तो AC को हम करते हैं on जैसे आप इसमें हाँ पर touch करेंगे तो यह आपका AC यहाँ पर on हो जाएगा दोस्तों और इसका flow भी आप इसको बढ़ा सकते हैं with sliding और आप प्लस प्लस टच करके भी इसका आप flow बढ़ा सकते हैं यानि fan की speed को कर सकते हैं और अगर आपको इसको बंद करने के लिए आपको केवल यहाँ पर sliding में सबसे minor point में लेकर आना है उसके बाद आपको इसको touch करके रखना है तो यह आपका हो जाएगा AC off दोस्तों फिर से इसको on कर लेते हैं फिर यहाँ पर आपका temperature का है temperature का भी वही sliding में है आप किस तरीक से बढ़ाते हैं प्लस माइनस करके भी आप इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अब माली जैसा कि front windshield में आपका जो है कि यहाँ पर fog जम रहा है तो अब आपको कैसे इसको करेंगे अब तो यहाँ पर आप यह max वाला button दबा देंगे जिससे कि आपका front का defogger on हो जाएगा जैसे कि यह जैसे यह दबाया तो यहाँ आपका front में on हो जाता है जिससे कि आपका जो जल्दी से जल्दी हड़ी आएगा और इसको अगर आप चलते हुए धीरे धीर अगर आप अगर आप यहाँ आपका इस तरीके से यहाँ पर on हो जाता है फिर rear defogger के लिए आपको यहाँ पर यह switch है इसको यहाँ पर मतलब इसको touch करना है तो आपका rear defogger on हो जाएगा अभी यह on नहीं होगा क्योंकि आपकी गाड़ी start नहीं है वो work करता है क्योंकि आपका जब गाड़ी start होते हैं क्योंकि वहाँ पर होते हैं heating elements वहाँ पर कुछ factory्या अप देख रहे इस में साब modes इसके change कर सकते हैं दो सो जैसे यह अब आपका में चले गयाँ है यह अपका पैरो में भी आ आ है यह अपका यहाँ पर outrage और face में दोनों आ रहा है और यह आपका Hö see-face में आ रहा है तो इस तरह किसा आप इसको change कर सकते हैं दोस्तों कि इसको आउन करने कले हैं, यहाँ पे आप देखेंगे, तो यहाँ पे भी आपको एक दिया है, इसको यह आपका, अंदर से ही AC की हवा को वो करता है, उसको कूलिंग करता है, बाहर से नहीं लेता है, अगर आप इसको आउन करेंगे, और हमेसा जब भी आप गाड़ी चलाएं कि इसके cluster को आप किस तरीके से use कर सकते हैं सबसे पहले ये गाड़ी shared में खड़ी तो इस वज़े से इसमें आपका please switch on the lights आ रहा होगा दोस्तो तो पहले lights switch on कर लेते हैं यह हमने auto mode में कर दिया है तो light automatically on हो गई है अब मैं यहाँ पे से वो चीज आपका हड़ी है अब इसके विये view mode को change करना है तो यहाँ पे एक view button है जिस वज़े से आप इसको दबाएंगे और यहाँ पे आपका ये view mode change होते रहेगा दोस्तो अब इसमें क्या है इसमें आपका fuel efficiency है यह क्या चीज है उनको आप कैसे setting करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं जैसे कि यहाँ पे आप पहले जैसा भी हमारा याला है जिसमें आप इस साइड में economy देख सकते हैं इस साइड में आप अपना average देख सकते हैं सारी चीज आपको यहाँ पर ऐसे मिल जाएंगी जैसे आप यहाँ पर यह करेंगे यहाँ पर settings आ जाती है फिर इसको आप scroll करके ऐसे देखेंगे economy mode हो गया average economy हो गया यह आप देखें आपको gear display हाँ पर आ गया oil temperature हाँ आ गया डेटा आ जाएगा जिसमें आप यहाँ पर set कर सकते हैं driving data है, distance time है, average speed है, audio है, telephone है यह सारी चीज़े आप यहाँ पर इसको set कर सकते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको यह दोनों side में अलग-अलग चीज़े दिखाएगा बट अगर आप इसमें इस वाले portion में, जैसे जो speedometer जहाँ पर आपको दिखाएगा इसमें अगर आप करेंगे तो इसमें आपको single ही चीज़ यहाँ पर यह दिखाएगा इसमें आपको आप वाला arrow दबाना है, यह side वाले नहीं दबाना है अप वाले arrow दबाएंगे तो फिर यहाँ पर आपको पूरी details आजाएगे फिर उसको जहाँ पर आप सेट करेंगे वह आएगा बट यहाँ पर लेकिन आपको single ही portion का दिखाएगा कि मतलब आपको या economy दिखाएगा या mileage ही आपका दिखाएगा या total kilometer distance दिखाएगा यही चीज आपको यहाँ पर यह दिखाता है दोस्तों तो यह चीज थी इसके cluster की अब चलते हैं इसके music system में दोस्तों यह इसका music system है इसके music system में आपको कई सारी चीज़े यहाँ पर install भी होती है जैसे इसमें folks again आपको 5 app देता है install करने के लिए जैसे उसमें क्या करेंगे सबसे पहले आप यहाँ पर home button आपका अगर ऐसा menu है मालीजे यह है आपका तो आप इसमें home button दबादेंगे तो आपका home में आ जाएगा फिर यहाँ पर connect में जाएंगे connect में जाने के बाद यहाँ पर आप देख रहेंगे वाइफाई और device का option आ रहा है आप वाइफाई के जरीए इसमें अपने phone से hot spot on करेंगे वाइफाई के जरीए आप वाइफाई connect करके यहाँ पर आपका जबड़ाईफाई connect हो जाता है वह भी मैं आपको दिखा देता हूँ सेकेंड और आपका इस तरीके साब इसमें वाइफाई connect कर सकते हैं तो यहाँ आपका i am online आ आपका वाइफाई यहाँ यहाँ पर connect हो scanner आजाता है इस बार कोड़ को आप अपने गूगल लेंस के जरी इसको scan कर सकते हैं फिर इसमें आपको ID बनानी पड़ेगी जो ID आप वहाँ पर बनाएंगे फिर यहां पर login वाले function में जाके आप इसको login करेंगे तो यहां पर जैसे जब आपका वायरलेसली एंड़ड आटो और एपल कार प्ले मिलता है और उसमें भी कई सारी चीजे मिलती हैं वह चीजे जैसे मैं आपको दिखा कर चुका हूं दोस्तों अब मैं यहां पर एंड़ड आटो में क्लिक कर लेता हूं तो यहां पर मेरा इंटरफरेंस खुल गया है मैं यहां पर इस option को करता हूं अब दोस्तों यहां पर जो आप एंड़ड आटो करते तो इसमें आपको यह सारी फंक्शन यहां पर मिल लाम है यह दिखित दोस्तो त्रिपल-ए-डी यह देखिए दोस्तो आपको देखितना है त्रिपल-ए-डी यह वाला एप आपको Google से इंस्टॉL करना है दोस्तों्तों यारि गूगल स्टोर से प ciudad से हिने हनना है गूगल क्रोम से आप इसको limbs कर सकते हैं इसको जब आप इंस आप Android और Apple CarPlay Connect करते हैं तो आपको यहाँ पर यह CarStream का Option मिल जाता है फिर इसमें आप वीडियो प्ले कर सकते हैं दोस्तों इस तरीके से देखें जैसे मैं इसको प्ले करता हूँ यह देखें दोस्तों तो यह इस तरीके से आप इसमें वीडियो प्ले कर सकते हैं यहां पर यापको प्ले करना चैयां जाते हैं वह सारी चीज़ प्ले कर जाते हैं जैसे याउट हे Quem पे करना चाहते हैं उसी तरीकसा आपको यह मिलता है लेकिन मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि यह जो एप मैंने आपको डाउनलोड करवाया या आप करेंगे उस एप को जो है आपका सब्सक्रिप्शन आपको लेना पड़ेगा शुरू के वन मंद के लिए आपको फ्री मिलता है कर सकते हैं दोस्तों ठीक है तो यह चीज था इसके music system की जो मैं आपको android auto apple carplay में खासकर बताना चाहरा था जो लोग कहते थे कि मैं अपनी गाड़ी में वीडियो कैसे play कर सकूं टैगन या वर्टस के music system में बाकी आप यहां पर गाड़ी की details वगरा देख सकते हैं सारी जैसे थी कुछ जो मैं आपको दिखाना चाहरा था बाकी एक चीज और मैं आपको इसमें दिखा देता हूं दोस्तों जैसे मैंने भी गाड़ी बंद कर दी अब मैंने क्या है गाड़ी का दरवाजा खोला यह काम आएगा तब आपके जब आप जैसे कही night driving कर रहे हैं और आ गाड़ी जैसी आप बंद कर लेंगे तो आप एक चीज देखेंगे जो आपकी left right hand side की है lights आपकी on रहेंगी यह उस condition में जलेगा जब आपकी गाड़ी पूरी बंद होगी यानि inigation भी आपका on नहीं रहेगा आपने इंडिगेटर दे देना है जिस side को आपको इसका parking का दि यह देखेंगे तो इस तरीके से कुछ चीजे थी जो मैंने आपको बतानी थी जो useful थी जो hacks थे इसके वो मैंने आपको इसमें बता दिये तो आपको मेरी जानकरी कैसी लगी दोस्तो मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताईएगा अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प आपको प्यार मिलतो रहे लेकिन मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं तो मैं चाहूंगा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे और बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजे जिससे कि आपको मैं ऐसे न्यू अपडेट्स दे दे रहूँ गाड़ी के बारे मे ओके दोस्तों चलते हैं फिर मिलते हैं आपसे कोई नहीं वीडियो में